प्रानमंत्री जी ने रेलवे में कई नए रिकॉर्ड बनाए है 31,000 किलोमेटर नई रेलवे लाइन बनी है याने इटली और फ्रांस जैसे देशों के रेलवे नेटवर्क में जितनी रेलवे लाइन है उससे जादा रेलवे लाइने पिछले 10 वर्षों में मोदी जी ने जोड़ी है 2014 में मात्र 4 किलोमेटर प्रति दिन नई रेलवे लाइने बनती थी आज 15 किलोमेटर प्रति दिन नई रेलवे लाइन तयार हो रही है लेेल्वेय नेटवर्क के जितनी रेल्वेय लाइन इस वक्त भारत में इस वर्ष पर दस वर्षों में 40,000 किलो मीटर रेल्वेय लाइन को डीजल से रेलवे में बिजली पर शिफ्ट किया है यहाँ जर्मनी के रेलवे नेटवर्क से भी अधिक है वंदे भारत ट्रेन आज के एस्पिरेशनल यूथ को भारत में विश्व इस्तर की यात्रा का आनन दे रही है वंदे भारत को कुछी वर्षों में एक्सपोर्ट करेंगे और इसके लिए स्टैंडर्ड गेज की वंदे भारत का डेवलोप्मेंट भी आरंभ हो गया है अमरिक भारत ट्रेन भी रिकॉर्ड स्तर पर सफल हुई है पहली दो ट्रेन के अनुभव से पचास और ट्रेन की मैनेफेक्ट्रिंग स्टार्ट हो गई है 2014 में रेलवे के पुल और अंडरपास यानि आरोबी आर्यूबी दीमी गती से बनते थे वर्ष में मात्र 415 की आउसत थी आज प्रदानवंत्रिशी नरेंद्र मोदी जी प्रती वर्ष एक हजार से अधिक पुल और अंडरपास बना रहे हैं मुंबई से एमदबाद की बुलेट ट्रेन प्रोजेक्ट भी अब 280 किलोमेटर से अधिक बन गया है कश्मीर में 1370 अटने से काम में थेजी आई चिनाब और अंजी के पुल बनकर तयार हुए 97 किलोमेटर टैनल बनी आज 12 से श्रीनगर और श्रीनगर से संगलदान तक ट्र इतरे नौर्थ इस्ट में रेलवे नेटवर्क पर एतिहासिक काम हुआ है उत्तर हो दक्षिन हो पूरब हो पश्चिम हो देश के हर शेत्र में माने प्रधान मंत्री जी ने बिना किसी भेदबाव के सबका साथ सबका विकास इसी मंत्र के साथ काम किया है माने प्रदान मंत्री जी आप विक्सित भारत का फाउंडेशन स्थापित कर रहे हैं भारत वर्ष सदियों तक आपका रिणी रहेगा रेलवे को इतना समय देने के लिए लगातार मार्क दर्शन देने के लिए और रिकॉर्ड बजट देने के लिए एक सो चालिस करोड देशवासी आपको सदैव आभार प्रकट करते हैं भारत माता की जै जै हिंद बहुत बहुत धन्यवाद धन्यवाद मालिनी मंत्री जी कितने स्थान पर कारकम हो रहा है अगर गवर्नर वगरे पहुंचे हैं मंत्री पहुंचे उसकी कुछ जानकारी है तो बगर बता सकते हैं तो बताईए जी सर करीब दो हजार इक्किस स्थानों पर लोग जुड़े हैं और करीब 40 लाख टोटल लोग जुड़े हैं आज 2021 इस्थानों पर मान्या गवर्नर्स 20 LG साहब और गवर्नर साहब जुड़े हैं इस करिक्रम में मान्ये मुख्य मंत्रीगण 11 स्थानों पर जुड़े हैं 11 राज्यों में Honorable Deputy Chief Ministers 8 जुड़े हैं 14 Union Cabinet Ministers जुड़े हैं Ministers of State 26 जुड़े हैं सर और राज्यों में मंत्री 156 जुड़े हैं, 590 सांसत जुड़े हैं और 1196 विधायक जुड़े हैं कई दिनों तक कारिक्रम में स्कूल के छात्रों ने भाग लिया करीब पिछले 20-25 दिन से कारिक्रम चल रहा है जिसमें चात्रों ने एक विक्सित भारत की कल्पना में कैसे उनका स्टेशन बनेगा, कैसे वो रेल्वे में देखते हैं उस विशे को लेके क्विज हुए, ड्रॉइंग हुए, डिबेट कॉंपुटिशन हुए और कई जिके ड्रॉइंग कॉंपुटिशन हुए, चात्रों ने बहुत बड़ी संख्या में भाग लिया प्रधान मंत्री जी से आग्र है कि 554 रेल्वे स्टेशनों के पुनर्विकास का शिलान्यास, पुनर्विकसित विश्वस्तरियत गोंते नगर रेल्वे स्टेशन का उद्गाटन, तथा 1500 से अधिक रोट ओवर ब्रिच और अंडर पास का शिलान्यास तता राष्ट्र को सम पन रिमोट का बटन दबाकर करें आज के इस कारेक्रम के माध्यों से देश में रेल्वे इंफ्रास्ट्रक्चर के एक नए युग का आरम हो रहा है आए देखते हैं प्रधान मंत्री जी द्वारा देश वासियों को दी जा रही रेल्वे परियोजनाओं की सौगात पर बनी एक लगूफे भारतिय रेल जिसे लेकर महज एक दशक पहले तक एक आम धारना थी कि इसमें बदलाव और सुधार नहीं हो सकता पर नामुम्किन को भी मुम्किन बनाने वाले देश के दूर दर्शी प्रधान मंत्री श्री नरेंद्र मोधी जी के निरनायक नेत्रत्व में रेल्वे में बदलाव के लिए हुए अथक और समग्र प्रयास नए भारत की रेल को आधुनिक कलिवर देने के लिए पिछले तस सालों में रिकॉर्ड बारा लाग करोड रुपे का किया गया दिवेश और बदल गई रेल्वे की तस्विश भारतिय रेल्वे आज एक बहुत बड़े ट्रांस्फर्मेशन के दौर से गुजर रही है इस दसक के अंतर तक भारतिय रेल्वे का पूरी तरह काया कल्प होने जा रहा है पिछला दशक प्रधान मंत्री जी के दृड़ संग कल्प और सपष्ट नीती को दर्शा रहा है तभी तो मातरिद दस वर्ष में 30,000 किलोमीटर से अधिक रेल लाइन का निर्मान और दोहरी करण हुआ 40,000 किलोमीटर से अधिक रेल लाइन का विद्ध्यूती करण भी हुआ 6,000 से अधिक स्टेशनों पर हाई स्पीड वाइफाई की सुविधा डिजिटल इंडिया की पहचान बन रही है डेडिकेटिट फ्रेट कॉरिडोर से मार धुलाई में तेजी आई है तो वहीं अत्याधुनिक सुविधाओं से युग स्वदेशी वंदे भारत और अमरित भारत ट्रेने आत्म निर्भर भारत के सपने को साकार कर रही है देश भर में स्टेशनों के सौंदर्य करण एवं आधुनिकी करण का काम बड़े स्तर पर एक अभूत पूर्व गती से हो रहा है यात्री सुविधाओं को बढ़ाने और रेलवे इंफ्रस्ट्रक्चर को विश्व स्तरिय करने के लिए तेरा सौसे अधिक रेलवे स्टेशनों को अमरित स्टेशनों के रूप में पुनर विकसित किया जा रहा है अमरित भारत स्टेशन योजना के अंतरगर भोपाल का रानी कमलापती स्टेशन हो गुजरात का गांधी नगर क्यापिटल स्टेशन हो बेंगलूरू का सर एम विश्वेश्वराय या टर्मिनस हो या श्रीराम जन्म भूमी स्थित आयोध्या धाम स्टेशन आज बदलते भारत की तस्वीर पेश कर रहे हैं ऐसे शांदार स्टेशन पहले लोग विदेशों में ही देखते थे अब भारत में भी ऐसे स्टेशन बन रहे हैं इसी दिशा में आज एक स्वर्णिम अध्याय जोड़ रहा है 41,000 करोण रुपए की 2,000 से अधिक रेल परियोजनाओं की देश वाजियों को दी जा रही है सौकात जिसमें शामिल है 554 स्टेशनों का काया कर्ण और 1500 से अधिक रोड ओवर प्रिज और अंडर पास का निर्मार आज प्रधानमंत्री नरेंद मोदीची लोकार्पित कर रहे है अत्या धुनिक सुविधाउस से युक्त पुनर विखसत गोंती नगर रेलवे स्टेशन और कर रहे है वर्चुल शिला न्यास देश भर में 500 तिरपन रेलवे स्टेशनों के पुनर विखास कर रहे है यह अम वेटिंग लाउंच, फूट कोड और किद्स प्ले एरिया, परियांग पार्किंग की सुविधा, मल्टी मोडल कनेक्टिविटी और अवागमन के लिए अलग-अलग प्रवेश द्वार जैसी सुविधाई, साथ ही यह स्टेशन होंगे परियावरन अनुकूल और दिव्या प्रेंली भी, पिछले एक दशक में भारत्य रेलवे नागरिकों की सुरक्षा के प्रती बहुत ही गंभीरता से काम कर रही है, सुगम, रेल और सडक यातायाद तथा रेलवे क्रोसिंग पर सुरक्षा सुनिश्चित करने एवं यात्रा में समय की बचत के लिए देश भर म ओवर ब्रिज और अंडर पास का लगातार हो रहा है निर्माण, दो हजार चौधा से दो हजार तेईस के दोरान, दस हजार से अधिक रेल लाइन के ओवर ब्रिज और अंडर ब्रिज का काम पूरा हुआ है, इसी कड़ी में आज प्रधानमंत्री जी कर रहे हैं, शिला न्य कैसे बदल रहा है, सपने कैसे सच हो सकते हैं, यह देखना हो, तो आज इसका एक उत्तम उधारान, भारतियर रेलवे भी बन रहा है। आज प्रधानमंत्री जी से विनमर निवेदन है कि आज के इस एतिहासिक अवसर पर अपने उद्बोधन से हम सभी का मार्क दर्शन करें। आज का एक आरकम नए भारत की नई कार्य संस्कृती का प्रतीक है। आज भारत जो करता है अभूत पुर्वस्पीड से करता है। आज भारत जो करता है अभूत पुर्वस्केल से करता है। आज के भारत ने छोटे छोटे सपने देखना छोड़ दिया है। हम बड़े सपने देखते हैं और उन्हें पूरा करने के लिए दिन रात एक कर देते हैं। यही संकल्प इस विक्सित भारत विक्सित रेलवे कारकम में दिख रहा है। मैं इस कारकम में देश भर से जुड़े सभी साथियों का अभिनंदन करता हूँ। हमारे साथ 500 से अधिक रेलवे स्टेशनों और डेड़ हजार से जादा दूसरी जगों से लाखों लोग जुड़े हैं। अलग-अलग राज्यों के मानेनी राजपाल्थरी, माने मोख्यमंत्री गाण, केंद्र राज्य सरकारों के मंत्री गाण, सांसद गाण, विधाय काण और सानिय जन प्रतिनिती, प्रभुद्ध नागरीक, पद्म पुरस्कार जिनको संबानित मिलाएं। ऐसे वरिष्ट मानुबाव भारत के महत्वपूर्ण जीवन जवानी खपाने वाले हमारे स्वातंत्र से नानी प्रिडम पाइटर और हमारी भावी पीड़ी युवा साती भी आज हमारे साथ है। आप सभी की उपस्तिती में आज एक साथ रेलिवे से जुड़ी दो हजार से अधिक परियोजनाओं का सिलान्यास और लोकारपण हुआ है। अभी तो इस सरकार के तीसरे टम की शुरुआत जून महिने से होने वाली है। अभी से जिस केल पर काम होना शुरू हो गया है, जिस पीड़ पर काम होना शुरू हो गया है, वो सब को हैरत में डालने वाला है। कुछ दिन पहले मैंने जम्मू से एक साथ IIT, IIM जैसे दरजनों बड़े सिक्षान समस्ताओं का लोकारपण किया। कल ही मैंने राजकोर्ट से एक साथ पांच एम्स और अनेक मेडिकल समस्तानों का लोकारपण किया। और अब आज का ये कारकम है, आज 27 राज्यों के करीब 300 से अधिक जिलों में, साड़े 500 से जादा रेलिवे स्टेशनों के काया कल्प का सिलान्यास हुआ है। आज उपी के जिस गोमती नगर रेलिवे स्टेशन का लोकार पर हुआ है, वो वाकई कमाल का दिखता है। इसके अगावा, आज 1500 से जादा रोड, ओवर ब्रीज, अंदर प्रास, इसकी परियोजनाएं भी इसमें शाविल है। 40,000 करोड रुपिये की ये परियोजनाएं एक साथ जमीन पर उतर रही हैं। कुछ महिने पहले ही हमने अमरुत भारत स्टेशन योजना की शुरुवात की थी। तब भी 500 से अधिक स्टेशन के आधुनी करण पर काम शुरू हुआ था। अब ये कारकम इसे और आगे बढ़ा रहा है। ये दिखाता है कि भारत की प्रगति की रेल किस गती से आगे बढ़ रही है। मैं देश के विबिन राज्यों को वहां के सभी मेरे नागरिक बाई बेहनों को अनेक अनेक शुप कामनाई देता हूँ। साथियों मैं आज विजह इस रुप से अपने युवा साथियों को बहुत बदाई देना चाहता हूँ। मोदी जब विक्षिद भारत की बात करता है तो इसके सुत्रधार और सबसे बड़े लाभारती देश के युवा ही है। आज की इन परियोजनाओं से देश के लाखों नवजवानों को रोजगार और स्वरोजगार के नए आउसर मिलेंगे। आज रेल्वे का जो ये काया कल्प हो रहा है ये उन साथियों को भी लाभ देगा जो स्कूल, कॉलेज में पढ़ाई कर रहे हैं। ये काया कल्प उनके भी बहुत काम आएगा जो 30-35 वरसों से कम आयूके हैं। विक्षिद भारत युवाओं के सपनों का भारत है। इसलिए विक्षिद भारत कैसा होगा ये ताय करने का सबसे अधीक हक वो भी उनी को है। मुझे संतोस है कि देश भर के हजारों विद्यारतियों ने अलग-अलग परधाओं के माध्यम से विक्षिद भारत के रेलिवे का सपना सामने रखा। इन में से अनेक युवा साथियों को पुरसकार भी मिले हैं। मैं सभी को बहुत सुपकामनाई देता हूं। मैं देश के हर जवान को, हर नवजवान को बताना चाहता हूं कि आपका सपना, आपका सपना ही मोधी का संकल्प है। आपका सपना, आपकी मेहनत और मोधी का संकल्प यह विख्षीत भारत की गरंटी है। साथियों, मुझे खुशी है कि यह जो अमृत भारत स्टेशन है, विरासत और विकास, दोनों के प्रति होंगे। जैसे ओडिसा के बालेश्वर रेलवे स्टेशन को भगवान जगनात मंदिर की थीम पर डियाइन किया गया है। सिक्किम के रंगपो रेलवे स्टेशन पर आप लोगों को स्थानिय वस्तुकला का प्रभाव दिखेगा। राजस्तान का सांगनेर रेलवे स्टेशन सोलवी शताब्दी की हैंड ब्लोग प्रिंटिंग को दर्सांता है। तमुल नाडू के कुम्ब कॉनम स्टेशन का डिजाइन चौल काल के वस्तुकला पर आधारित है। अम्दाबाद रेलवे स्टेशन मोडेरा सुर्यमंदिर से प्रेरित है। गुजरात में द्वारिक का स्टेशन द्वार का दीश मंदिर से प्रेरित है। आईटी सिटी गुनकाओं का रेलवे स्टेशन आईटी के लिए ही समर्पित होगा। यानि अमरित भारत स्टेशन उस शहर की विशेश्ता से दुनिया को परिचीत कराएगा। इन स्टेशनों के निर्मान में दिव्यांगों और बुजुर्गों उनकी सुविधा का भी विशेश ध्यान रखा गया है। साथियों, बीते दस वर्चों में हम सभी ने एक नया भारत बनते देखा है। और रेलवे में तो परिवर्तन, साक्षात हम अपनी आँखों के सामने देख रहे हैं। जिन सुविधाओं की हमारे देश के लोग कल्पना किया करते थे। लोगों को लगता था कि काश भारत में ये होता तो, लेकिन आप देखिए जो कभी आप कल्पना में सोचते थे, आज हम आँखों के सामने होता हुआ देख रहे हैं। एक दसक पहले तक बंदे भारत जैसी आधुनिक सेमी हाइश्पीड ट्रेन के बारे में कभी सोचा था, सुना था, किसी सरकार ने कभी बोला भी था। एक दसक पहले तक अम्रिद भारत जैसी आधुनिक ट्रेन की कल्पना बहुत मुश्किल थी। एक दसक पहले तक नमो भारत जैसी शांदार रेल सेवा के बारे में किसी ने कभी सोचा नहीं था। एक दसक पहले तक विश्वास ही नहीं हो पाता था, कि बारत जैसी रेल का इतनी टेजी से बिजली करण होगा। एक दसक पहले तक ट्रेन में स्वच्चता, स्टेशन पर सफाई, ये तो बहुत बड़ी बात मानी जाती थी। आज ये सब रोज मरा की जिन्दिकी का हिस्सा बन गए है। एक दसक पहले तक मानव रहीत फाटक भारतिय रेल की एक पहचान बन चुकी थी, एक आम तस्वीर थी। आज ओवर ब्रीज, अंडर ब्रीज से बे रोक टोक और दुरगटना रहीत आवाज जाही सुनिस्चित हुई है। एक दसक पहले तक लोगों को लगता था कि एरपोर्ट जैसी आधुनिक सुविदाएं सिर्फ पैसे वाले लोगों के भी भागे में है। आज गरीब और मिरलकास के लोग रेलवे स्टेशन पर भी एरपोर्ट में जैसी सुविदा होती है ना, वो सुविदा रेलवे में सफर करने वाला मेरा गरीब भाई बहन भी उसका लाब ले सकता है। ताथियों, दस्वकों तक रेलवे को हमारे यहां की स्वार्थ भरी राजनिती का शिकार होना पड़ा। लिकिन अब भारतिय रेलवे देश वास्यों के लिए इज़ोग ट्रावेल का मुख्य आधार बन रही है। जिस रेलवे के हमेशा घाटे में होने का रोना रोया जाता था, आज वो रेलवे परिवर्तन के सबसे बड़े दोर से गुजर रही है। यह सब कुछ आज इसलिए हो रहा है क्योंकि भारत ग्यारावे नंबर से चलांग लगाकर पांचवे नंबर की अर्थे वबस्ता बना। दस साल पहले जब हम ग्यारावे नंबर पे थे, तब रेलवे का उसर्ट बजट पैटालीस हजार करोड रुपिय के आस्पाद रहता था। आज जब हम पांचवे नंबर की अर्थिक ताकत है, तो इस वर्ष का रेलवे बजट डाई लाग करोड रुपिय से अधिक का है। आप कल्पना कीजिए, जब हम दुनिया की तीसरी बड़ी आर्थिक महसक्ति बनेंगे, तो हमारा सामर्थ कितना अधिक पड़ेगा। इसलिए मोधी भारत को जल्द से जल्द दुनिया की तीसरी सबसे बड़ी अक्त ववस्ता बनाने के लिए जी जान से जुटा है। लेकिन साथियों, आपको एक और बात ध्यान रखनी है। अगर गोटाले होते रहें, बेवानी होती रहें, तो जमीन पर उस बजेट का असर कभी नहीं दिखता। बीते दस वर्सों में हमने बड़े बड़े गोटालों को सरकारी पैसे की लूट को बचाया है। इसलिए बीते दस वर्सों में नई रेल्वे लाइन बिचाने की गती दोगुनी हो गई। आज जम्मू कश्मीर से लेकर नौर्थ इस तक ऐसे स्थानों तक भी भारतिय रेल पहुँच रही हैं, जहां लोगों ने कभी कलपना भी नहीं की थी। इमानदारी से काम हुआ, तभी डाई हजार किलोमेटर से अधिक डेडिकेटेड फ्रेट कोरिडोर का काम हुआ है। यानि आपने टेक्स के रूप में, टिकट के रूप में जो पैसा दिया, उसकी पाई पाई आज रेल यात्रियों के हित में ही लग रही है। हर रेल टिकट पर भारत सरकार करीब करीब पचास परसेंट डिसकाउंट देती है। चाथियों, जैसे बैंक में जमा पैसे पर ब्याज मिलता है, वैसे ही इंफ्रास्टर्चर पर लगी हर पाई से कमाई के नए साधन बनते हैं। नए रोजगार बनते हैं। जब नए रेल लाइन बिच्ती है, तो मद्दूर से लेकर इंजिनियर तक अनेक लोगों को रोजगार मिलता है। सिमेंट, स्टील, टांस्पोर्ट जैसे अनेक उद्योगों दुकानों में नई नोक्रियों की संभावनाय बनती हैं। यानि आज जो ये लाखो करोड रुप्य का निवेश हो रहा है, ये हज़ारों प्रकार के रोजगार की गारंटी भी है। जब स्टेशन बड़े और आधुनिक होंगे, जादा ट्रेने रुकेगी, जादा लोग आएंगे, तो आसपास रेडी पट्री वालों को भी इससे फाइदा होगा। हमारी रेल, छोटे किसानों, छोटे कारीगरों, हमारे विश्व करमा साथियों के उत्पादों को बढ़ावा देनी वाली हैं। इसके लिए वन स्टेशन, वन प्रोड़क्त योजना के तहर स्टेशन पर विशेस दुकाने बढाई गई हैं। हम रेल वे स्टेशनों पर हजारों स्टॉल लगा कर उनके उत्पाद बेचने में भी मदद कर रहे हैं। साथियों, भारतिय रेल यात्री सुर्विदा ही नहीं हैं, बलकि देश की खेती और अउध्योगीक प्रगती का भी सबसे बड़ा वाहक है। रेल की गती तेज होगी तो समय बचेगा। इसे दूद, मचली, फल, सबजी ऐसे अनेक उत्पादान तेजी से मारकोट पहुंच पाएंगे। इसमें उध्योगों की लागत भी कम होगी। इसे मेकिन इंडिया को आत्मनिर भर भारत अभियान को गती मिलेगी। आज पूरी दुनिया में भारत को निवेश के लिए सबसे आकरसक माना जा रहा है। इसका एक बड़ा कारण ये आधुनिक इंफ्रासक्टर भी है। आने वाले पाँच वर्सों में जब ये हजारों स्टेशन आधुनिक हो जाएंगे। भारतिय रेल की ख्षमता बढ़ जाएगी। तो निवेश की एक और बहुत बड़ी क्रांती आएगी। भारतिय रेल को अपने काया कल्प के इस अभ्यान के लिए मैं एक बार फिर अनेक अनेक शुपकामनाई देता हूँ और सभी देश वाचियों को भी एक साथ इतना बड़ा कारकम का हिस्सा बनना। एक ही कारकमा में लाखों लोगों का जुड़ना। सभी आदने मुख्यमंत्रियों का समाई निकालना, गवर्नर्शी का समाई मिलना, ये अपने आप में आज का ये कारकम शायद हिंदुस्तान में एक अनेक प्रकार की नई संस्कृति को लेकर गया है। मैं मानता हूँ ये रचना बहुती उत्तम प्रकार की आदके कारके में रचकना बनी है। आगे भी हम इसी प्रकार से समय का सरवादिक अच्छा उप्योग करते हुए विकास की गति को एक सांथ चारों दिशाव में तेजी राएंगे। ये आज सिसके हमने देख लिया है। आपको भी मेरी बहुत-बहुत सुब कामना हैं। बहुत-बहुत धन्यवाद।